Good morning students, how are you all. बेटे, मैं Preeti Sharma, आपकी हिंदी सब्जेक्ट टीचर। आज हम पाठ ग्यारह के प्रश्न उत्तर करेंगे जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, जो हमारे, जिसका शीर्षक है नीति के दोहे। इसमें बेटे हमने कबीरदास जी और रहीम दास जी के कुछ दोहों के बारे में विस्तार पूर्वक पढ़ा था और इसके मौखिक प्रश्न और प्रश्न एक व प्रश्न दो हमने कर लिया था। आज हम इसका प्रश्न तीन करेंगे। प्रश्न तीन बेटे कुछ इस तरह से है, देखिए। मुझसे बुरा न कोई क्यों कहा गया है? इसका उत्तर देखिए। मुझसे बुरा न कोई इसलिए कहा गया है क्योंकि सारी बुराइयाँ हमारे मन में होती हैं, इसीलिए इसीलिए हमें सब बुरे दिखते हैं। ठीक है, प्रश्न चार है आपका, गुरु को गोविंद से बड़ा क्यों बताया जाता है? गुरु को गोविंद से बड़ा इसलिए बताया जाता है क्योंकि गुरु ही हमारा मार्गदर्शक होता है, उसी के बताए मार्ग पर चलकर हमें गोविंद की प्राप्ति होती है। तो इस तरह से बेटे हम प्रश्न चार का उत्तर लिखेंगे। प्रश्न पाँच है आपका, टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए का आशय का क्या आशय है? तो इसका उत्तर देखिए, रहीम दास जी कहते हैं कि प्रेम एक धागे के समान होता है, यदि एक बार टूट जाता है तो उसमें तो फिर वह जुड़ नहीं पाता, और यदि जुड़ जा भी जाता है तो उसमें गांठ पड़ जाती है। प्रश्न छह है आपका, बड़े बड़ाई ना करे बड़े ना बोले बोल, दोहे के अनुसार बड़े आदमी अपनी प्रशंसा स्वयं क्यों नहीं करते? इसका उत्तर देखिए, बड़े लोग अपनी प्रशंसा स्वयं इसलिए नहीं करते क्योंकि उनके कार्य महान होते हैं, उनके कामों की प्रशंसा दूसरे लोग ही करते हैं, वे स्वयं नहीं वे स्वयं नहीं करते। उनके स्वयं द्वारा प्रशंसा करने पर उनमें अहंकार का भाव विकसित हो सकता है। प्रश्न सात है बेटे आपका, दोहे की पंक्ति को पूरा कीजिए। बुरा जो देखन मैं चला, आपको खुद को भी आता होगा, आपने अगर दोहे याद किए होंगे तो उसमें क्या आया था आगे, बुरा जो देखन मैं चला बुरा ना मिलिया कोई। साधु ना भूखा जाए, इससे पहले क्या लिखा जाएगा, मैं भी भूखा ना रहूँ साधु ना भूखा जाए। रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो छिटकाए। तो ये आप आपकी दोहे की पंक्तियाँ जो है उसमें से भी आप देखकर कर सकते हैं। सर्व में आपका पहला वो प्रश्न है कि आपको मोहन ने मीठा दूध पिया, वाक्य में दूध से पहले दूध शब्द से पहले, दूध शब्द से पहले मीठा शब्द आया है जो दूध के मीठा होने के बारे में की विशेषता बता रहा है। विशेषता बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? विशेषण कहलाते हैं। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं जिनके आगे विशेषण जोड़ने हैं, जैसे कच्चा, घना, चमकीला, गहरा, मोटी, भला। तो ये आपको विशेषण शब्द दिए हुए हैं और ये इन शब्दों को आपको विशेषण के आगे जोड़ना है। जैसे भला का हो गया भला आदमी, तो गहरा तालाब, घना पेड़, मोटी गांठ, चमकीला हीरा, कच्चा धागा। तो बेटे इस तरह से आपके ये प्रश्न हो गए हैं। पाठ ग्यारह आपका खत्म हो गया है, हमने कंप्लीट कर लिया है। आज हम पाठ बारह स्टार्ट करेंगे, उसका थोड़ा सा हम शुरू करेंगे इसे। पाठ बारह बेटा आपका पाठ बारह का शीर्षक है मज़ेदार कबड्डी, ठीक है ना। इसका शीर्षक क्या है? पाठ बारह मज़ेदार कबड्डी। इसमें आपको कबड्डी खेल के बारे में पूरी जानकारी दी गई है, है ना, कि किस तरह से हम एक ये कबड्डी गेम खेलते हैं, उस कबड्डी खेलते समय हमें किन किन बातों का ध्यान में रखना चाहिए, किस तरह से ये गेम गेम खेला जाता है और इस गेम को खेलते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, सारी बातें हमें इस चैप्टर के माध्यम से बताई गई हैं। तो इस चैप्टर का परिचय और पाठ का सार मैंने आपको भेजा है। पाठ हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे, पहले मैं इसके प्रश्न वो करवाऊंगी आपको आज, कठिन शब्द और कठिन शब्दार्थ और कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न भी मैं लेकर आई हूँ जो आपको आपकी नोटबुक में करना है। आपको एक पेज सुलेख में बेटा करवाती थी, आज आपको एक पेज सुलेख ना करके ये जो मैंने आपको एक पेज भेजा है इसी को ही आपको अपनी नोटबुक में उतारना है, जिससे मैं मैंने आपका लिए पाठ का सार और पाठ का थोड़ा सा परिचय सेंड किया है। ठीक है बेटे, ये आप अपने आप उतार लेंगे, मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। पाठ का परिचय है, प्रस्तुत पाठ में कबड्डी खेल के नियमों, खेल कूद का जीवन में उपयोग व आवश्यकता, खेल की महत्ता आदि के बारे में वर्णन किया गया है। और इस पाठ का सार क्या है? पाठ में पारंपरिक खेलों के महत्व को दर्शाते हुए भारतीय खेल कबड्डी के बारे में बताया गया है। पाठ में शारीरिक शिक्षक व छात्र के मध्य रोचक बातचीत के माध्यम से, रोचक बातचीत मतलब वो आपस में संवाद के माध्यम से कुछ उनके बारे में पूछते हैं शारीरिक शिक्षक से स्टूडेंट्स या छात्र, तो वो कबड्डी खेल के बारे में जुड़ी विभिन्न रोचक जानकारियों व नियमों कायदों को समझाते समझाए गए हैं। बालकों के लिए पढ़ाई के साथ साथ खेलना तथा खेलकूद के साथ साथ पढ़ाई दोनों की ही आवश्यकता है। दोनों का अपनी जगह अपना अपना महत्व है। इस पाठ के माध्यम से दोनों को ही विकसित करने का संदेश दिया गया है। अंततः लेखक ने कहा है कि खेलो तो इतना खेलो मतलब खेल को इतना खेलो, इस तरह से खेलो कि खेल पढ़ाई बन जाए। मतलब खेल को खेलते समय हमें इस तरह का जुनून रखना चाहिए, जोश रखना चाहिए कि हम जैसे पढ़ाई कर रहे हैं और पढ़ो तो इतना पढ़ो कि पढ़ाई खेल बन जाए, कि खेल की तरह ही हम खेल खेल में ही हमारे चैप्टर्स, हमारी जो भी याद करने की सामग्री है उसे हम फटाफट याद कर पाएँ। तो ये बहुत ही अच्छा चैप्टर है। इसमें खेल के बारे में बहुत सी जानकारी आपको बताई गई है कबड्डी खेल के बारे में। इससे पहले हम ये चैप्टर पढ़ेंगे, उससे पहले बेटे हमें इसी कट, एक कठिन शब्द समझ लेने चाहिए। कठिन शब्द में पहला है आपका शारीरिक शिक्षक। शारीरिक शिक्षक गेम्स वाले जो टीचर होते हैं, पीटीआई सर आपके, वो होते हैं शारीरिक शिक्षक। प्रतियोगिता जो भी हम आपके कंपटीशन करवाते हैं बेटा, खेल कूद वाद विवाद से संबंधित, तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रतियोगिता। छात्र छात्राएँ स्टूडेंट्स है ना, गर्ल्स और बॉयज़, तो आप ये जानते ही हैं। अभ्यास किसी की बार बार प्रैक्टिस करना अभ्यास कहलाता है। विश्राम मतलब आराम। कबड्डी एक खेल का नाम है, मज़ेदार जिसमें बहुत मज़ा आए। जानकारी नॉलेज की भरी बातें जिससे हमें कोई ज्ञान भरी बात, ठीक है। रेफरी गेम को खिलाने वाला होता है, है निर्णायक एम्पायर होता है, ये खेल से संबंधित जुड़े हुए लोग होते हैं, रेफरी, एम्पायर, निर्णायक, ठीक है। और फाउल होता है बीच में जो गेम में कोई हम गलती कर देते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, फाउल। उच्चारण मतलब जोर से उसकी बात को बोलना, किसी शब्द को बोलना। थप्पड़ हाथ से मारा गया, गाल पे मारते ना हम, है ना, चोट पहुंचाना किसी को। शिष्टाचार है ना, अनुशासन में रहकर कार्य करना क्या कहलाता है, शिष्टाचार ना। राष्ट्रीयता राष्ट्र की भावना से है ना, राष्ट्र को जिताने की भावना से किया गया कोई काम राष्ट्रीयता। अनुशासन है ना, अपने नियमों में बंधकर कोई कार्य करना अनुशासन कहलाता है। नियम अनुसार, नियमों के अनुसार किया गया कार्य। विद्यार्थी स्टूडेंट। एकाग्रता एकाग्र चित्त से मतलब मन लगाकर किसी कार्य को करना। कठिन शब्दार्थ बेटे आपकी नोटबुक में बहुत ही, बुक में बहुत कम है, चार या पाँच ही हैं, पाँच छः, तो यहाँ मैंने कुछ अन्य भी आपको लिख के दिखा दिए हैं, तो जिसे आपको है ना अपनी नोटबुक में करना है। ये कुछ इस तरह से है। पारंपरिक मतलब होता है पुराने समय से प्रचलित, ठीक है। मैंने इसमें है ना जो आपकी बुक में है वो भी लिख रखे हैं और मैंने कुछ अन्य भी लिख रखे हैं, तो आपको सिर्फ यही कठिन शब्दार्थ आपको अपनी नोटबुक में करना है। विसल मतलब होता है सीटी, विश्राम मतलब आराम, रेफरी खेल खिलाने वाला व्यक्ति, एम्पायर खेल के में निर्णय देने वाला।
कि क्या है, कितने मार्क्स मिलेंगे, इस तरह से जो भी निर्णय होता है वो एम्पायर का होता है। ठहाका मतलब ज़ोर से हंसना, सुगंधित, सुगठित सुगठित मतलब मज़बूत है ना, गठीला है ना, शरीर, मज़बूत शरीर, है ना, उच्चारण मुँह से बोलना, आउट खेल से बाहर होना, शिष्टाचार अच्छा आचरण, लालसा इच्छा, रेडर कबड्डी देने वाला, निर्धारित तय करना या निश्चित किया हुआ, चैंपियन मतलब होता है विजेता, प्रोत्साहन मतलब किसी चीज़ का बढ़ावा देना। इसके अलावा बेटे कुछ अन्य प्रश्न उत्तर मैंने आपको, आपके लिए तैयार करे हैं जो आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। पहला प्रश्न है, देखिए, शारीरिक शिक्षक छात्र छात्राओं को किस खेल के बारे में जानकारी की दे रहा है? शारीरिक शिक्षक छात्र छात्राओं को कबड्डी खेल की जानकारी दे रहे हैं। प्रश्न दो है आपका, फाउल से क्या आशय है? मैच के दौरान खेल खे, खेल या अथवा नियम टूटने पर फाउल होता है। प्रश्न तीन है, कबड्डी देने ते समय देते समय किन बातों का ध्यान रखना आवश्यक होता है? कबड्डी कबड्डी का उच्चारण करते हुए रेडर विपक्षी पाले में जाता है और इस दौरान सांस नहीं टूटनी चाहिए। यदि सांस टूट गई तो वह आउट हो जाता है। प्रश्न चार है, कबड्डी के खेल का कितना समय निर्धारित रहता है? कबड्डी में पंद्रह पंद्रह मिनट की दो पारियों का खेल निर्धारित रहता है, बीच में पाँच मिनट का विश्राम होता है। प्रश्न पाँच है, कबड्डी व अन्य खेलों से क्या लाभ है? कबड्डी या अन्य खेल खेलने से शरीर स्वस्थ व सुगठित होता है, दिमाग तेज चलता है, मन प्रसन्न रहता है तथा देश के प्रति खेलने की इच्छा जागृत होती है। तो इस तरह से बेटे मैंने ये कुछ प्रश्न उत्तर आपको करने के लिए तैयार किए हैं जो आपको अपनी नोटबुक में करना है। तो आपको आज का होमवर्क आपका क्या है, आपको अपनी नोटबुक में एक पेज सुलेख जो मैंने आपको सेंड किया है वो करना है। आपको इसके कठिन शब्द, ये शब्दार्थ इसमें से करने ही हैं जो आपको मैंने पेजेस लिख के भेजे हैं, और ये अन्य प्रश्न उत्तर आपको करने हैं। ठीक है बेटे, आज के, आज का आपका ये वर्क यहीं ख़त्म होता है आपका वीडियो। ठीक है, आपका चैप्टर मैंने इलेवन चैप्टर पूरा करवा दिया है। अगले वीडियो में हम आपका पार्ट बारह पढ़ेंगे, जिसके बारे में मैंने आपको बेसिक नॉलेज तो दे दिया है। उससे पहले आप अपना ये पार्ट बारह अपनी एक बार रीडिंग करके रखेंगे, ठीक है। तो हम इसके फिर अगले वीडियो में हम ये चैप्टर पढ़ेंगे। ओके बेटे, तब तक के लिए bye bye, have a nice day. ना ध्यान रखिए, सावधानी से सेफ रहिए घर में। Bye bye, miss you all.